Hi everyone, welcome to the new video. आज हम देखने वाले हैं nifty Bank Nifty का view for next trading session that is 29th of June, और क्या हमारा स्ट्रेटेजी रहेगा ट्रेड करने के लिए, लेवल्स हम डिसाइड करेंगे और कुछ stocks मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा जो कि आप नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए ट्रेड कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Nifty इंडेक्स में यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला था, बट बहुत ही अच्छा रिकवरी देखने को मिला। ये ट्वेंटी ई एम ए के पास यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला था और मार्केट ने आज वहाँ से एक नीचे गैप डाउन दिखाया, बट अच्छी रिकवरी देखने को मिला है। तो डेली चार्ट पे कोई इतना बड़ा स्ट्रॉन्ग सिग्नल अभी नहीं दिख रहा है, बट अगर इसी को अगर हम 15 मिनट में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो, कल हमने बात किया था अगर लो ब्रेक कर रहा है तो ये जो गैप है वो रीटेस्ट कर सकता है, और वैसा ही हुआ, लो के नीचे ही ओपन हुआ, यहाँ पे बेस बनाया और अच्छी रिकवरी दिखाई हायर टॉप्स और हायर बॉटम्स के साथ। कल के सेशन में क्या ध्यान रखना है हमें, आज के ट्रेडिंग सेशन का जो हाई है और प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन का जो हाई है 15,930 की रेंज में, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो अगर ये निकालता है तो हमें, और इसके यहाँ पे गैप अप ओपनिंग के साथ अगर स्टार्ट होता है तो अच्छा खासा अपसाइड रैली देखने को मिल सकता है। ये कंडीशनल रहेगा अगर रेजिस्टेंस के ऊपर गैप के साथ ओपन हो रहा है तो। अगर यही रेंज में ओपन हो रहा है तो प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट में हम देखेंगे कि क्या वो रेंज फॉर्मेशन कर रहा है या फिर सीधा ही ब्रेकआउट दे रहा है। सो रेंज फॉर्मेशन के बाद ब्रेकआउट अच्छा रहेगा ट्रेड करने के लिए अपसाइड के लिए। और अगर यहाँ पे हमें ओपनिंग में ही कोई नेगेटिव कैंडल देखने को मिल गया तो प्रोबेबिलिटी है कि फिर से हम ये वाला लेवल रीटेस्ट करेंगे जो कि आज के ट्रेडिंग सेशन का हाई है। सो आज के ट्रेडिंग सेशन का हाई काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है as a support zone for the next trading session. 15,700 की रेंज में हम रखेंगे उसको। अगर ऊपर में ब्रेकआउट हो रहा है 15,930 के ऊपर तो 16,200 का एक रेजिस्टेंस हमने ऑलरेडी यहाँ पे मार्क किया हुआ था, जो मैं यहाँ पे फिर से ऐड कर दे रहा हूँ 16,200 के पास। बट उससे पहले अगर हमें देखना है तो कैसे देख पाएंगे वो भी हम एक बार निकालेंगे। यहाँ पे ये जो रेंज फॉर्मेशन हुआ है स्विंग का है, तो वो लेवल्स मैं फिर से यहाँ पे मार्क करूँगा। 16,040 और 50 की रेंज में हम बात करेंगे। 16,050 के पास एक यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है। सो ये था level for Nifty index. Bank Nifty की अगर बात करते हैं तो Bank Nifty में भी हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला, 20 ई एम ए पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है डेली टाइम फ्रेम पे। अभी ये आज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर फॉर्मेशन हुआ, इसका हाई जब तक नहीं निकालेगा कोई भी बड़ा आ, अच्छा खासा बुलिश व्यू नहीं देखने को मिलेगा। पंद्रह हज़ार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में हम देखते हैं, स्मॉलर टाइम फ्रेम में एक रेंज फॉर्मेशन हुआ है आज, और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ऑलरेडी इसने फॉर्म किया हुआ है।
सो ध्यान कौन से लेवल्स रखने हैं। आज के ट्रेडिंग सेशन का लो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर ये ब्रेक कर रहा है 33,500 के नीचे अगर मार्केट जा रहा है तो हम ये जो गैप है नीचे में 33,150 तक के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं यहाँ पे 33,100, 31,150। और ऊपर में कौन सा लेवल ध्यान में रखना है, ऊपर में ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है 34,100 का। सो ये लेवल्स ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है ये। चलिए देखते हैं अभी stocks में क्या है। तो सबसे पहला जो stocks है वो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है टाइटन कंपनी। यहाँ पे आप देख पा रहे हो डेली टाइम फ्रेम में एक गैप डाउन ओपनिंग हुआ, बेरिश कैंडल हुआ, गुड वॉल्यूम बिल्टअप हुआ है। यहाँ पे ट्वेंटी ई एम ए का रेजिस्टेंस भी देखने को मिल रहा है। सो इसके अंदर व्यू बेरिश रख सकते हो आप। आ, यहाँ पे कोई भी पुल बैक देखने को मिलता है, it's a good opportunity to good short sell. आप पिवट पॉइंट ऐड करिए और उस हिसाब से आप वहाँ से भी कोशिश करिए कि उसको शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी इसमें आपको मिल सकता है। सो ध्यान रखिए इसको। दूसरा जो स्टॉक है टीवीएस मोटर का रहेगा, इसने अपना ऑल टाइम हाई अचीव किया है, सो डेफिनेटली इसमें व्यू बुलिश है। आज का सेशन हाई है ट्वेंटी टू, एट ट्वेंटी थ्री के अराउंड, एट ट्वेंटी फोर पे बाय करिए। नीचे में पाँच रुपये का स्टॉप लॉस रखा है एट वन नाइन का, और आप ऊपर में वन टू टू का टारगेट रखिए इसमें टीवीएस मोटर। और उसके बाद एक और स्टॉक है भारती एयरटेल, अच्छा खासा अपसाइड रैली हुआ है, पॉज हुआ है, इनसाइड फॉर्मेशन देखने को मिला है। सो कंडीशनल बाय रखेंगे इसके अंदर। सो 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखते हैं इसके अंदर ये जो स्विंग है, अ, 685, अगर ये, ये क्रॉस कर रहा है 685 के अबव बाय करिए। नीचे में 680 का स्टॉप लॉस लगाइए पाँच रुपये का, one is to two, six ninety five का आप इसमें टारगेट लेकर चल सकते हो या 700 तक का। सो ये थे stocks for the next trading session and market हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। आशा रखता हूँ वीडियो आपको पसंद आया है। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, good bye everyone.